Chase strategy के जो एग्जाम्पल है वो हम एक सॉल्व करते हैं। uh, इसके अंदर अगेन सेम डेटा जो कि हमने प्रीवियस टाइम फ्लेक्सिबिलिटी के अंदर सेकंड एग्जांपल में यूज़ की है। जनवरी में 2900 की डिमांड है, फरवरी 3200 यूनिट्स की डिमांड है, मार्च 3500, अप्रैल 3800, मई में 2800 और जून में सबसे कम 2600 की डिमांड है। आ, हमारी जो आ, एक शिफ्ट पे काम हो रहा है, आठ घंटे की शिफ्ट है और 25 डेज़ अज्यूम किए हैं पर मंथ अवेलेबल है। बिगनिंग फोर्स 50 वर्कर्स हैं, बिगनिंग इन्वेंट्री 200 यूनिट्स की है। आ, इसके अंदर इसको अगर हम फर्दर देखें तो डिमांड जो है वो हम मीट करेंगे बाय इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग कैपेसिटी, और वो इंक्रीज और डिक्रीज कैपेसिटी कैसे होगी? बाय हायरिंग और लेइंग ऑफ ऑफ वर्कर्स। उनको हम ज़्यादा डिमांड होगी तो हम हायर करके कैपेसिटी इंक्रीज कर देंगे, लो डिमांड होगी तो ले ऑफ कर कर उनको हम कैपेसिटी डिक्रीज कर देंगे। और इन्वेंट्री बिल्कुल मेंटेन नहीं करनी, आ, ये प्लान के अंदर होगा। ओवर टाइम अंडर टाइम नहीं यूज़ किया जाएगा Production, सिर्फ hiring firing is the only option available. Sub contracting और बैक ऑर्डर्स भी इसमें आर नॉट अलाउड। तो ये बेसिकली uh, हमारे प्लान के स्ट्रेटजी वगैरह और कंस्ट्रेंट्स हैं। कॉस्ट डेटा अगर हम देखें तो वही material cost ten dollars per unit है, inventory holding cost is two dollars per unit per month. अगर हम एक महीने के लिए उसको रख रहे हैं तो दो डॉलर की कॉस्ट इनकर करेंगे। स्टॉक आउट की जो कॉस्ट है वो फाइव डॉलर्स है, stock out is not allowed, तो ये कॉस्ट बिल्कुल इनकर नहीं होगा। Hiring and lay off cost, ये मेजर कॉस्ट होंगी इस स्ट्रेटजी में। थ्री हंड्रेड डॉलर्स हायरिंग है and five hundred dollars lay off per worker. Labours are required four hours per unit है। Regular time cost is four dollars per hour है पर वर्कर। ओवर टाइम कॉस्ट, इसमें ओवर टाइम हम बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे तो सिक्स डॉलर्स पर आवर है, लेकिन ये यूज़ नहीं होगी। Cost of sub contracting, again sub contracting भी नहीं हो रही use, but in any case it is thirty dollars per unit.